तो आज हम आते हैं इस चैप्टर के आखिरी कुछ टॉपिक्स पे, जिसमें scattering of light most important है, इसको समझना पड़ेगा क्योंकि ये इतना सिंपल तो है ही, पर मतलब इतना यूजफुल है ना, जो बचे हुए जितने भी हमारे छोटे टॉपिक है, अगर ये क्लियर हो गया तो वो सारे समझ में आ जाएंगे एक ही बार में, ठीक है। देखो स्कैटरिंग ऑफ लाइट बेसिकली होता है क्या है, जब हम जैसे दीवार पे कोई मुक्का मारता है या दीवार पे हथौड़ा मारता है, एग्जाम्पल मुक्के में तो इतना नहीं होगा, हथौड़ा मारेंगे तो क्या होगा, जो दीवार है उसमें से मिट्टी निकलेगी, हथौड़ा मारने पे क्या होगा, दीवार से मिट्टी निकलेगी। अब जब मिट्टी निकल वहाँ से तो क्या होगा, एक तरीके से जो दीवार के पार्टिकल्स हैं वो स्कैटर हो गए, टूट गए, किसी ने हम पे प्रहार किया हम टूट गए, या फिर किसी हमने हैवी, बहुत ज़्यादा हैवी चीज़ पे हमने प्रहार किया हमारा हाथ ही टूट गया, क्योंकि हो जाता है ऐसी चीज़ें, ठीक है। यानी कि जब कोई चीज़ ज़्यादा पावरफुल है उस पर कोई हम हिट करते हैं, या फिर कोई नहीं भी पावरफुल है, हल्का माइनर लेवल पे डैमेज तो होता ही है, चाहे हमें दर्द हो या बहुत कम हो, चाहे मतलब ना तो नहीं होता कभी भी, चाहे हम दीवार पे कितने ही बड़ा आदमी हो जाए, मुक्का मारे दीवार पे दर्द तो उसको होएगा, चाहे वो ना दिखाए, लेकिन होता है माइनर लेवल पे। तो यानी स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या है बेसिकली, जब लाइट किसी चीज़ पे पड़ती है ना तो वो भी टूट जाती है, वो भी स्कैटर जाते हैं, टुकड़े हो जाते हैं उसके। सुनने में अच्छा लग रहा है, ठीक है, तो ऐसा होता है जनरली, ठीक है। तो देखो स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती क्या है, when light hits anything या any surface it scatters. Surface किसी भी चीज़ का, एयर का भी हो सकता है, ठीक है, it scatters, ये है। अब ये इतना भी सिंपल नहीं जितना तुम्हें सिंपल लग रहा है, क्योंकि अब इसमें हम एक कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट लगाने वाले हैं जो है वेवलेंथ का। वेवलेंथ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो हमारे कलर्स को भी जस्टिफाई करेगी एक तरीके से। देखो वेवलेंथ, यहाँ पे मैं कुछ एक लाइन बनाता हूँ, उससे थोड़ा क्लियर होगी चीज़ें, ठीक है। ये वेवलेंथ की टेबल है, वेवलेंथ कलर्स के हिसाब से करते हैं हम लोग, ठीक है। जैसे सबसे पहले हमारा ऊपर कलर आता है, विबग्योर ही करें ना, V I B G Y O और आर, ठीक है, ये विबग्योर है, वी आई बी विबग्योर, हाँ ठीक है। यानी सेवन रेनबो कलर लिख दिया मैंने यहाँ पे, रेड और red orange yellow green blue indigo violet, सारे कलर मैंने यहाँ पे लिख दिए। अब जो इसको थोड़ा वेवलेंथ के साथ मिक्स करते हैं स्कैटरिंग ऑफ लाइट को, एक फिनोमिना की तरह समझेंगे इसको, ठीक है। देखो वेवलेंथ ऑफ लाइट है ना, जैसे वेवलेंथ, वेवलेंथ एक तरीके से कहे ना, is inversely proportional to scattering of light. अब थोड़ा ये कॉन्सेप्ट इंटरेस्टिंग हो जाएगा। Scattering of light inversely proportional का क्या मतलब होता है कि जब एक चीज बढ़ती है तो दूसरी कम हो जाती है। वैसे इस तरीके से नहीं लिखना चाहिए इसको, इस तरीके से आएगा। इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन this, हाँ ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल यानी कि वेवलेंथ बढ़ेगी तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट कम होएगी, और स्कैटरिंग ऑफ लाइट बढ़ेगी यानी उस चीज़ की वेवलेंथ कम थी, ठीक है।
यानी कि wavelength is directly proportional to, यानी इन्वर्सली आएगा वन अपॉन में, inversely proportional to scattering of light, यानी one upon scattering of light, ठीक है। ये एक तरीके का इसका मूल मंत्र है इस चीज़ को समझने के लिए। वेवलेंथ जो है is directly proportional to one by scattering of light, ठीक है। यानी कहने का मतलब क्या है, जैसे कि रेड कलर है, रेड कलर सबसे ऊपर लिखा जाता है, यानी इसकी वेवलेंथ सबसे ऊपर है। ये एक, एक तरीके से वेवलेंथ का सीरीज ही बना दी मैंने। वॉयलेट का सबसे कम होता है, रेड का सबसे ज़्यादा होता है। ये वेवलेंथ वाला ही है सिस्टम, ठीक है। ऊपर को वेवलेंथ बढ़ती जा रही है इस तरीके से। अब वेवलेंथ बढ़ती है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट कम होती है, इसको जरा एग्जांपल्स के साथ समझते हैं। वेवलेंथ बढ़ना, स्कैटरिंग ऑफ लाइट का कम होना, यानी कि मान लो जो हमारा वॉयलेट कलर है सबसे नीचे वेवलेंथ है इसकी बहुत कम, इसकी वेवलेंथ कम है, एग्जाम्पल के लिए कमज़ोर आदमी है। अब कमज़ोर आदमी होता है, इसको क्या, इसको कोई मारेगा बिखर जाएगा, सीधी सी बात है, जो कमज़ोर आदमी होगा उसको कोई मारेगा तो वो बिखर जाएगा, क्योंकि वेवलेंथ क्या है, कम है, ठीक है। लेकिन जितनी इसकी वेवलेंथ कम है उतनी इसकी बिखरने की स्पीड ज़्यादा है। जल्दी अगर इसको जैसे कोई किसी के साथ कमज़ोर आदमी को लड़ना है, उसको कोई पेलेगा दो मिनट में लेट जाएगा, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे स्ट्रेंथ बढ़ती जाएगी, टाइम कम, टाइम भी जैसे स्ट्रेंथ बढ़ेगी तो टाइम भी बढ़ेगा। यानी जब रेड वाले के साथ किसी अच्छे आदमी की, अच्छे तगड़े आदमी की फाइट होगी तो टाइम ज़्यादा लेंगे स्कैटर होने में, क्या पता ना भी हो वही स्कैटर कर दे दूसरे को, ठीक है, ऐसा हो सकता है, ठीक है। अब रेड कलर की क्या है, वेवलेंथ है बहुत ज़्यादा, तो इसकी जो ये वेवलेंथ बहुत ज़्यादा है तो इसकी जो स्कैटरिंग है वो बहुत कम होगी। ये है स्कैटरिंग यानी टूटने की शक्ति। अगर कोई इतना मजबूत है तो टूटेगा क्यों, या तो कभी टूटेगा तो बहुत कम। लेकिन अगर वही सेम काम हम इसके साथ कर रहे हैं वॉयलेट के साथ, अब वॉयलेट क्या है, वेवलेंथ है सबसे कम, अब वेवलेंथ इतनी कम है तो स्कैटरिंग इसकी बहुत ज़्यादा होगी, यानी कि स्कैटरिंग यानी टूट, टूटना इसका बहुत आसान है, आसानी से फैल जाएगा, दो मिनट में टूट के बिखर जाएगा। जैसे कि एक एग्जाम्पल माने, एग्जाम्पल माने सेब और हल्दी को ले लेते हैं, ठीक है। सेब क्या है, सेब एक तरीके से सॉलिड कह सकते हैं, हल्दी भी सॉलिड है पर हल्दी पाउडर्ड फॉर्म है, ठीक है। सेब है, सेब के साथ हमने क्या किया कि सेब को मैंने पानी में घोला, सेब भाई स्ट्रॉन्ग है, पानी में घोला, पानी में घोला, फिर उस पानी को निकाल के देखते हैं तो उसमें पानी का, सेब का कलर ही नहीं आया। लेकिन उसी हल्दी को मैंने पानी में घोला, उसकी वेवलेंथ कम थी तो स्कैटरिंग इतनी ज़्यादा हुई, टूट गई, बिल्कुल ही टूट गई, तो पानी में मिक्स हो गई, बिल्कुल कलर पानी में दे दिया। एडवांटेज है स्कैटरिंग, स्कैटरिंग इतना बड़ा डिसएडवांटेज नहीं है, क्योंकि जो स्कैटर होगा वही दिखेगा। हल्दी दिखी पानी में और जब सेब को निकाल दिया तो सेब, सेब, सेब के निकालने के बाद ही पानी में वैसे दिखा, शायद माइनर हल्का सा कलर आया होगा, पर कैसे आएगा वो भी तुम्हें पता है, नहीं आएगा। तुम चाहे उसको ग्राइंड करके भी कर दोगे ना, लेकिन पानी में पानी का कलर ज़्यादा रहेगा, क्योंकि उसकी जो स्कैटरिंग पावर है वो ज़्यादा है हल्दी की तरह, ठीक है। अब ज़्यादा मेन पता है फोकस किस पे, स्कैटरिंग ऑफ लाइट और वेवलेंथ, इन दोनों में आपस में सिस्टम चलता रहेगा। वेवलेंथ रेड की ज़्यादा, स्कैटरिंग कम, लाल कलर हमें नहीं दिखेगा आसानी से। लेकिन अगर जैसे हल्दी की बात करी थी, उसकी स्कैटरिंग पावर कम थी, बेचारी बिखर गई थी, पहली बिखरी हुई थी, ठीक है, तो जल्दी से घुल गई, यानी ज़्यादा दिखी हमें। तो जिसकी वेवलेंथ कम है वो दिखते ज़्यादा हैं, और जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा है वो स्कैटर कम होते हैं, मतलब टूटते कम है तो दिखेंगे भी कम, सीधी सी बात है। अब जरा इस फेमस टॉपिक से कई सारे मेन फेमस फेमस टॉपिक उठाते हैं और उसको सोल्व करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले कि स्काई is blue. Question आएगा वाई स्काई is blue, जो आसमान है वो नीला क्यों होता है, ठीक है। ऐसे एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और भी देखेंगे, ऐसे कई सारे क्वेश्चन होंगे हमारे जिसको हम सोल्व करते रहेंगे। चलो यहीं कर देते हैं, ठीक है। पहला है स्काई ब्लू, अब आसमान नीला क्यों होता है? इतने में चलो एक लाइन खींची देते हैं, सोल्व कर देंगे, दो हिस्से इसमें सोल्व करेंगे, एक इधर एक इधर, ठीक है। तो आसमान नीला क्यों होता है? आसमान के लिए इतने सारे कलर हैं, सिर्फ नीला ही क्यों होता है? अब नीले की बात करें तो नीला यहाँ यहाँ पे जाके आया नीला, तो जब ये दोनों भी पहले ही स्कैटर हो गए तो ये कलर क्यों नहीं आया वॉयलेट आसमान में? सीधा ब्लू आ गया कलर, ये तो गलत बात हो गई। अब ये तो मतलब इन दोनों के साथ तो धोखा हो गया, इनके पास पोटेंशियल था बिखरने का, फिर भी ये ज़्यादा बिखर गया। अब कैसे बिखर गया? देखो सीन समझते हैं। हमें पता है कि जैसे ये हमारी अर्थ है, ये है अर्थ, मान लेते हैं कि ये है हमारा स्काई, ठीक है, स्काई जिसको हम स्काई बोलते हैं, बढ़िया नीला आसमान, नीला आसमान लिख देता हूँ मैं इसमें, नीला आसमान। अब इसका क्या है सीन यहाँ पे कि जो स्काई है ब्लू है, हमें पता है सबको, पर क्यों है ब्लू? अब देखो मान लो ये हमारी लाइट आ रही है इस तरीके से, ऐसे करके लाइट लेके आ रही है अपने साथ कलर विबग्योर लेके आ गई अपने साथ, ठीक है। अब एटमॉस्फेयर भी तो कुछ करेगा, ये तो खाली बैठता नहीं है। एटमॉस्फेयर के अलग अलग डेंसिटीज वाला है, इसकी वजह से क्या होता है एटमॉस्फेयर इन इन सब चीज़ों को तोड़ना शुरू करता है, ठीक है। इसकी वेवलेंथ कम है बिखर गया, इसकी वेवलेंथ कम है इंडिगो भी बिखर गया, इसकी वेवलेंथ भी कम है ब्लू भी बिखर गया, ठीक है। अब हमारे तीन कलर एक साथ बिखर गए, वॉयलेट इंडिगो ब्लू, तीनों कलर बिखर गए, ठीक है। इनकी वेवलेंथ ज़्यादा थी ये बचे रहे, ठीक है। इन तीनों का समझ में आ गया कि वॉयलेट इंडिगो ब्लू तीनों के तीनों बिखर गए, लेकिन सिर्फ ब्लू क्यों दिखा? ये तो चलो स्ट्रॉन्ग थे, ये अंदर की तरफ आ गए, ये नहीं टूटे, ये चारों स्ट्रॉन्ग है। रेड वाला तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, मैं पता है, इसकी वेवलेंथ बहुत ज़्यादा है तो स्कैटरिंग कम होगी, ये मतलब इसकी वेवलेंथ कम थी तो स्कैटरिंग ज़्यादा टूट टूट गए। टकराते ही इससे यहाँ पे एटमोसफेयर में आते ही टकराते ही फैल गए, फैल गए, सारे ब्लू कलर फैल गए। अब जब ये तो समझ में आ गया कि ये चारों नहीं फैले, अंदर आ गए, समझ में आ गया सबको सिंपल। लेकिन जब ये तीनों टूटे तो कलर ब्लू क्यों दिखा? अब तुम ध्यान से सोचो, जो कलर हम एक्चुअल में ब्लू यूज़ करते हैं वो भी कलर स्काई का नहीं होता, लाइट ब्लू होता है, पता है, क्लियर है? क्योंकि ब्लू तो हम बहुत डार्क वाला यूज, ब्लू हम जिसको जनरली यूज़ करते हैं वो डार्क होता है। हम लाइट ब्लू क्यों देखते हैं स्काई को, इसका भी एग्जाम्पल समझेंगे। ये तीन कलर वॉयलेट, इंडिगो और ब्लू, ये तीन कलर है हमारे पास, ध्यान समझना, ये तीनों कलर है, तीनों ही एक तरीके से ब्लू की प्रजाति में आते हैं, हल्का हल्का ब्लू सब कलर देते हैं, ठीक है, सब ब्लू है, ऐसा नहीं कि कोई इसमें रेड कलर दे रहा है या ऑरेंजेस कलर, कुछ सब ब्लू में ही दे रहे हैं, तो थोड़ा डार्क थोड़ा कम एक तरीके से। तो ये सब क्या है, ये सारा कलर एक तरीके से ब्लू है, डार्क ब्लू मिलके सब मिल, मिला दिया तो एक डार्क ब्लू कलर है। अब डार्क ब्लू कलर को मैं यहाँ पे छोड़ूँ तो मुझे डार्क ब्लू दिखना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। लाइट क्यों दिखता है? जैसे कि मान लो मेरे पास एक चम्मच हल्दी है, ठीक है, और एक गिलास पानी है, मैंने उसको घोला, या फिर दूध को ही कर लेते हैं, हम्म, एक चम्मच हल्दी एक गिलास दूध, ठीक है, घोला अच्छे से, कैसा कलर बन गया, कैसा कलर बना हमारा, ब्लू येलो कलर बना, डार्क, हल्दी का कलर तो येलो ही होता है। अब उसी एक चम्मच हल्दी को मैं एक बाल्टी में डालूँ, थोड़ा हल्का येलो कलर है, उसी एक चम्मच को मैं एक ड्रम में डालूं तो शायद आए भी ना, ठीक है। तो होता यही है, वो जो डार्क ब्लू कलर है वो फैलना तो इतना डार्क चाहिए, पर इतना बड़ा हमारा स्काई है, हर जगह एटमॉस्फेयर है, इसीलिए वो हल्का हल्का लाइट होने लग जाता है ब्लू कलर। इसलिए हमें स्काई कैसा दिखता है, ब्लू दिखता है, लाइट ब्लू, क्लियर, क्योंकि इसका एरिया भी बहुत ज़्यादा है। एक टॉपिक ये हो गया हमारा क्लियर, ठीक है। अब एक और टॉपिक पे डिस्कस करते हैं, इसमें कोई डाउट हो तो वीडियो को पीछे करके देख लेना, ठीक है। अब हम आते हैं दूसरा टॉपिक कि why sun is reddish during sunset और सनराइज। इसमें दो चीज़ें देख लेंगे एक साथ, एक तो ये sunset और सनराइज के टाइम पे येलो, ये कैसा होता है, रेडिश क्यों होता है, लाल लाल क्यों दिखता है, हमें पता है सबको लाल ही दिखता है वो। और दूसरा कि वो दोपहर के टाइम पे येलो क्यों दिखता है फिर हमें, जबकि सन हमें वाइट लाइट भेजता है प्योर, फिर भी हमें येलो रेड ये सब क्यों दिख रहा है, ठीक है, वाइट क्यों नहीं दिख रहा, वो सब भी देखते हैं, ठीक है। तो फिर से वही एग्जाम्पल ले लेते हैं, ये हमारी अर्थ हो गई, सिंपल अर्थ, आर लिखा था ना इसमें, हाँ ठीक है। ये हमारे पास सेम हमारा एटमॉस्फेयर, ठीक है, थोड़ा छोटा हो गया यहाँ से, ये है हमारे पास एटमॉस्फेयर, क्लियर, गोल नहीं कोई बात नहीं, चला लेना काम। तो देखो ये अर्थ है, ये एटमॉस्फेयर हो गया, यहाँ से फिर से लाइट आएगी, ये एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर। अब यहाँ पे तीन हिस्से करता हूँ मैं सन के, या फिर दो ही करते हैं, चलो एक ही बात है। तो यहाँ पे है हमारे पास सन, ये कब का टाइम है, ये है हमारा आफ्टरनून का टाइम, नून। एक है सन हमारा यहाँ पे कहीं, इसकी जगह ले लेता हूँ मैं थोड़ी, एक सन यहाँ पे, ये कब का टाइम है, जब बंदे भाई ये सूरज ढलने वाला है, ये है sunset या सनराइज, दोनों में से एक का टाइम मान लेते हैं, क्योंकि दोनों में रेड ही दिखता है। दो टॉपिक समझ रहे हैं मैं, यहाँ पे येलो क्यों, यहाँ पे रेड क्यों, ठीक है। तो देखो यहाँ पे येलो और यहाँ पे रेड, ये बीच में आता है हमारा एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर बनाते हैं, इसकी अलग अलग लेयर्स हैं, लेयर्स डेंसिटीज अलग अलग हैं, स्कैटर करेंगी लाइट्स को, वो भी देखते हैं, ठीक है। अब देखो सीन समझो कि ये हमारा एटमॉस्फेयर इस तरीके से, ठीक है, ये थोड़ा और कर दें, ये बस। अब देखो ये जब सन यहाँ से लाइट भेज रहा है, वाइट लाइट इधर को भेजी, ठीक है, यहाँ पे ब्लू लाइट तो बिखर गई, सबको पता है ब्लू लाइट बिखर गई। जब विबग्योर में से, यहाँ पे देखो विबग्योर में से मैंने तीन लाइटें तोड़ दी थी, ये, ये और ये, ये तीनों लाइट तोड़ी। यहाँ पे क्या है, विबग्योर के बाद ना, अब देखो यहाँ से जब ये सारी तीनों लाइट टूट के बिखर गई, उसमें ग्रीनिश कलर भी हल्का यहाँ पे बिखर जाएगा, इधर को लास्ट में आते आते ग्रीनिश कलर भी बिखर जाता है। जो बचता है वो येलो, रेड और ऑरेंज बचते हैं, तीन कलर, ठीक है। अब येलो और रेड और ऑरेंज हमें पता है कि वो तीन कलर तो यहीं यहीं पे बिखर गए हैं, ठीक है। तो ग्रीनिश कलर भी हल्का हल्का मान लो आसमान में बिखर गया, क्योंकि कभी कभी आसमान हल्का हल्का ग्रीनिश भी दिखता है, बहुत ही रेयर, लेकिन कई सारे प्लेसेस पे तो ज़्यादा भी दिखता है ग्रीनिश कलर, मतलब जो ज़्यादा हिली एरियाज होते हैं वहाँ पे दिख जाता है, ठीक है। अब मेन हम देखते हैं कि येलो कलर देखो यहाँ पे विबग्योर में सी तो इन्होंने दम तोड़ दिया, येलो कलर बचा हुआ है येलो, तो स्काई हमें दिखा यहाँ पे येलो, क्योंकि यहाँ पे क्या है जब सन बिल्कुल दोपहर का टाइम होता है ये अर्थ के पास रहता है, बिल्कुल दोपहर का धूप का टाइम है, बिल्कुल अर्थ के बिल्कुल पास है, ठीक है। अब जब शाम का टाइम आया तो अर्थ से डिस्टेंस बढ़ाएगा, थोड़ा ज़्यादा करेगा। अब जब डिस्टेंस ज़्यादा करेगा यहाँ पे तो येलो बच गया, लेकिन देखो यहाँ पे एटमॉस्फेयर का जो, जो वॉल है एक तरीके से वो भी कम थिक है, लेकिन यहाँ पे थिकनेस भी ज़्यादा है और यहाँ पे साथ साथ उसका डिस्टेंस भी ज़्यादा है, क्योंकि जब शाम हो रही है सूरज दूर जा रहा है, थोड़ा दूर जा रहा है, अर्थ भी घूम रही है उस हिस्से से, तो सन भी दूर हो रहा है उसके आसपास से, तो उसकी जो रेज है वो दूर पड़ रही है, डिस्टेंस बढ़ रहा है। तब क्या हो रहा है, यहाँ से जैसे वो ब्लू टूटा, ये भी ब्लू टूटा, यहाँ पे, यहाँ पे आके इतने में आके येलो टूट गया था पहले, डिस्टेंस कम था, सन भी पास में था तो येलो टूटा था। अब वो येलो भी गया, ऑरेंज भी चला गया, रेड रह गया सिर्फ यहाँ पे आके, मतलब इतनी ज़्यादा, क्योंकि देखो जब वो दूर जाएगा तो टूटने की संभावना बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, तो एक ही कलर बचा रेड। येलो दोपहर के टाइम पे येलो क्यों था, क्योंकि पास में था, पास में था तो जो उतने टूटने की संभावना वो कम थी, तो यहाँ पे एक दो तीन चार, चार के पास आके आराम से येलो हमारे पास बच गया था, तो येलो दिखा दोपहर को। लेकिन जब शाम की बारी आई, जब सूरज दूर जाने लगा, तो वही टूटने की स्कैटरिंग की प्रोसेस बढ़ गई, बढ़ गई। अब जो सन दूर हो गया है तो पावर जो उसकी वेवलेंथ है सबकी कमज़ोर पड़ने लगी, हल्के हल्के सन, सन दूर जाने लगा। होता क्या है, ऐसे ऐसे करके कट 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 ये सब कट जाते हैं, सिर्फ रह जाता है हमारा एक कलर जिसको हम बोलते हैं रेड, रेड। वो चाहे यहाँ पे हो चाहे यहाँ पे, जब डिस्टेंस बढ़ेगा तो फिर क्या होगा, जो ज़्यादा स्कैटरिंग होगी, ज़्यादा स्कैटरिंग होगी, ठीक है, ज़्यादा स्कैटरिंग होगी तो एक दो कलर बचेंगे जिसमें रेड सबसे सुप्रीम है, और कम स्कैटरिंग होगी तो फिर ये जो आसमान के लिए तो तीन लग गए हैं, तीन चार, ठीक है, एक येलो रह जाएगा, इसलिए हमें दोपहर को येलो दिख जाता है, ठीक है। इसमें हमने दो कॉन्सेप्ट निपटाए, येलो क्यों इस टाइम, इसको तुम रिटर्न में खुद लिखो अपने हिसाब से बना बना के इंग्लिश में जो तुम्हें लिखना है, मैं तुम्हें कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहा हूँ। स्काई ब्लू क्यों और सन रेडिश और येलो अलग अलग टाइम पे क्यों, ठीक है। अब बढ़ते हैं इसके, अब शायद आखिरी के कुछ ही टॉपिक्स रह गए। अब हम आते हैं अपने आखिरी टॉपिक्स पे, बिल्कुल इस चैप्टर के लास्ट के टॉपिक्स हैं।
उन पे आते हैं।
एडवांस सनराइज sunset के बारे में पढ़ेंगे। Astronaut see the sky dark, astronaut को स्काई डार्क क्यों दिखता है, उनको अंतरिक्ष में सब कुछ आसमान काला। और दूसरा danger signals red in colour, मतलब जो डेंजर वाले जितने भी सिग्नल होते हैं वो लाल क्यों होते हैं कलर में, ये देखेंगे, ठीक है। अब देखते हैं पहले इसके बारे में, डायग्राम से ही समझेंगे इन दोनों को, तो बस छोटी छोटी बातें लिखनी है, लेकिन इसको डायग्राम से समझ लेते हैं। देखो इसमें क्या है कि जो sun is visible to us about जो आफ्टर या एडवांस सनराइज या sunset का क्या मतलब है। Sun is visible to us about two minutes before actual sunrise, यानी कि जो सनराइज अभी सन निकला भी नहीं है फिर भी हमें रोशनी दिखना शुरू हो जाती है, ठीक है। और सन डूबने के बाद भी हमें रोशनी दिखती रहती है एक्चुअल sunset, वो क्यों होता है उसका रीज़न है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन, हम पहले ही पढ़ चुके हैं। अब जरा डायग्राम से समझते हैं एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की मदद से ये कैसे होता है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये फिर से हमारा सिमिलर टॉपिक, ये हमारे पास अर्थ है, क्लियर, ये आ गई हमारे पास अर्थ। और अब इसमें देखते हैं कि अगर मान लो एटमॉस्फेयर की कई सारी लेयर हैं जिसमें अलग अलग डेंसिटीज़ भी हैं, ये भी हमें ध्यान रखना है। ये एटमॉस्फेयर की लेयर है जिसकी अपनी कई सारी डेंसिटीज़ हैं अलग अलग, ठीक है।
ये हम मान लेते हैं एटमॉस्फेयर की लेयर है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ दिस इज़ एटमॉस्फेयर. अब इसमें हमें क्या बताना है कि वो डूबने के बाद भी या उगने से पहले भी क्यों दिखता था, एक ही डायग्राम से दोनों क्लियर हो जाएंगे। जैसे मान लो कि यहाँ पे हमारा एक सन, यहाँ पे वो सन है हमारा, ये काफ़ी डूबने की कगार पे है या फिर अभी उगा भी नहीं है, मान लेते हैं नीचे ही है, ठीक है। अब ये नीचे ही है फिर भी हमें क्यों दिखने लग जाती है रोशनी पहले ही? तो देखो होता क्या है, जैसे कि सन की लाइट इस तरफ से इधर को जाएगी, हमें पता है क्या होता है, उधर को जाएगी आगे। अब रिफ्रैक्शन का क्या हमने पढ़ा, रिफ्रैक्शन मतलब बेंडिंग ऑफ लाइट, किसी भी चीज़ से स्कैटर होकर बेंड होती रहेगी, धीरे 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 बेंडिंग बढ़ती रहेगी और हमें दिखने लग जाएगी पहले। बस यही था सिंपल सा टॉपिक, ठीक है। क्या होता है रिफ्रैक्शन का क्या मतलब है, bending of light, the phenomena of bending of light, simple सी बात है रिफ्रैक्शन। आफ्टर when क्या होता है उसमें, जब डेंसिटीज चेंज हो जाए, आ, क्या बोलते हैं उसके अलावा दूसरा क्या होता है, टेम्परेचर चेंज हो जाए या फिर रेयरर टू डेंसर, हाँ ठीक है, डेंसिटी से, और हमें पता है कि इसकी सारी लेयर्स के बीच में अलग अलग डेंसिटीज होती हैं, डेंसिटीज अलग अलग तो हल्की हल्की बेंडिंग शुरू हो जाएगी और सूरज के निकलने से पहले भी हर जगह हल्की हल्की रोशनी दिखना शुरू हो जाएगी बेंडिंग ऑफ लाइट्स की मदद से, ठीक है। ये हो गया इसका, चाहे वो डूबने के बाद की बात है चाहे उगने से पहले की बात है, एक ही बात है, ठीक है। दूसरा देखते हैं कि astronaut see the sky black, उनको आसमान नीला ही नीला क्यों नहीं दिखता, सिर्फ काला ही क्यों दिखता है? बिकॉज आसमान में कोई एटमॉस्फेयर नहीं होता, नो एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर नहीं होगा तो लाइट किसी से टकराएगी नहीं, और टकराएगी नहीं तो फिर कलर फूटेंगे कहाँ से, फूटेंगे नहीं तो फिर दिखेंगे कहाँ से, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर तुम्हें सिंपल सा आइडिया लगाना है कलर कैसे फूटते हैं, जैसे कि मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूँ वो बॉक्सर वाले, ठीक है, वो बॉक्सर जैसे बॉक्सर है, किसी को मारा, मारा तो खून निकल गया, मारा खून निकल गया यानी कि स्कैटर हुई तो टूट गई, टूट गई तो दिखी, खून हमें दिखा। लेकिन अगर उस बॉक्सर ने किसी को मारा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे बीच में कोई रास्ते में एटमॉस्फेयर आ ही नहीं रहा, जहाँ पे बाकियों के पास, अर्थ के पास एटमॉस्फेयर है, बाकी किसी के पास एटमॉस्फेयर नहीं है, तो वहाँ पे जितने भी जगह पे देख रहा है वहाँ पे क्या हो रहा है, कोई एटमॉस्फेयर नहीं दिख रहा, कुछ नीला नहीं है, क्योंकि किसी को मारेंगे नहीं तो खून खून ही नहीं निकलेगा, और निकले खून निकलेगा नहीं तो दिखेगा नहीं, सीधी सी बात है। तो जहाँ पे एटमॉस्फेयर नहीं वहाँ पे स्काई हमेशा डार्क ही दिखेगा, ठीक है। आगे देखते हैं कि डें-, जो डेंजर वाले सिग्नल होते हैं, वो जो लाइट्स होती हैं वो लाल कलर की क्यों होती है? जैसे कि गाड़ियों के आगे की साइड हमने देखा येलो कलर की लाइट्स होती हैं ब्राइटनेस तेज करने के लिए, लेकिन जो गाड़ी के पीछे की लाइट्स होती हैं ब्रेक वाली, वो रेड होती हैं, खतरे का सिंबल है, ठीक है। ये सारी चीज़ें, ये रेड क्यों होती है कलर में, ठीक है, दो कारण। सबसे पहला, इसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है, high wavelength, wavelength so less scattering, आसानी से स्कैटर नहीं हो जाती। कि रेड लाइट ऐसी नहीं है कि वो फूट जाए और ब्लर ब्लर होकर रेड लाइट फैल जाए। वाइट लाइट क्या होती है, बिल्कुल वाइट येलो लाइट, जहाँ एक जैसे जो तुम्हारे बल्ब होते हैं एक जगह जलते हैं पूरे घर को रोशन कर देते हैं। लाल कलर का जलाओगे वो लाल अपने ही आसपास ज़्यादा दिखेगा, बाहर की तरफ कम दिखेगा, ठीक है, क्योंकि वो फैलते ही नहीं है लाइट आसानी से, इसलिए वो वहीं रहते हैं। तो जो, जो जैसे कोई दूर सिंबल है डेंजर का या कोई गाड़ी ट्रक आ रहा है जिसके पीछे, तो रेड कलर होगा, वो सिग्नल हमें दूर से दिख जाएगा, चाहे फोग हो चाहे कुछ भी हो, मिस्ट वगैरह हो, वो दूर से दिख जाता है, रेड कलर विजिबल होता है बहुत ज़्यादा। एक तो लेस स्कैटरिंग और दूसरा ईजीली विजिबल फ्रॉम बहुत दूर दूर की जगह से, फ्रॉम फार ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, ईजीली Visible from far, visible from far. बस ये था, ये तुम्हारा चैप्टर निपट गया पूरा, ठीक है। इसमें पूरा हमने डिस्कस किया था ह्यूमन आई के बारे में और उसके कलरफुल वर्ल्ड के बारे में, ठीक है। अब मिलते हैं किसी नए चैप्टर में, तब तक that's it.